गुड मॉर्निंग बच्चों, 11th chemistry model paper chapter 3 के आंसर अपन देख लेते हैं आज। और इन सभी में रीज़न वही रहेगा, ये तीर के निशान से अपन ने दर्शा रखा है। सभी में एक ही रीज़न लगभग चिपकाएंगे कि ये पूरा जो चैप्टर है पीरियोडिक टेबल पर आधारित है, जिसके बहुत सारे वीडियो अपन ने चैनल पर डाल रखे हैं कि आवर्त में आगे जाने पर क्या परिवर्तन होंगे और समूह में ऊपर से नीचे जाने पर क्या परिवर्तन होंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपन पहला प्रश्न एक अंक में, इन तत्वों में से किसका आयनन विभव सर्वाधिक होगा? तो इसका उत्तर है डी, एफ यानी फ्लोरीन, क्योंकि इसमें से इलेक्ट्रॉन को निकालना इतना आसान नहीं होता है। प्रश्न दो, इन तत्वों में से कौन सा तत्व सबसे अधिक ऋण विद्युतीय है? तो इसका उत्तर भी डी है, फ्लोरीन। पूरी आवर्त सारणी में सर्वाधिक ऋण विद्युतीय तत्व होता है फ्लोरीन, जो शेयरिंग इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचने की क्षमता रखता है। तीर के जो निशान दिखाए गए हैं ये आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने की तरफ के हैं, यानी बढ़ते हुए समूह का क्रम 1 2 3 4 5, इस तरह से 18 समूहों का क्रम। प्रश्न क्रमांक 3, आवर्त सारणी के किसी आवर्त में परमाणु द्रव्यमान बढ़ने के साथ साथ क्या होता है? तो उत्तर है इसका बी, ऋण विद्युतीय गुण में वृद्धि होती है। आवर्त सारणी के किसी आवर्त में परमाणु द्रव्यमान बढ़ने के साथ साथ इनके ऋण विद्युतीय गुणों में वृद्धि होती है। प्रश्न क्रमांक 4, निम्नलिखित में से किसकी आयनिक त्रिज्या सबसे अधिक है? तो के प्लस पोटेशियम आयन, उत्तर ए, इसकी आयनिक त्रिज्या सबसे अधिक है क्योंकि समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणुओं का और आयनों का आकार बढ़ता जाता है, आवर्त की संख्या बढ़ने के कारण नाभिक से इलेक्ट्रॉनों का आकर्षण कम हो जाता है। प्रश्न क्रमांक 5, निम्नलिखित इलेक्ट्रॉनिक संरचनाओं में से किसी निष्क्रिय गैस के अंतिम कक्षा का इलेक्ट्रॉनिक संरचना कौन सी है?
तो समूह अट्ठारह में निष्क्रिय गैसें आती है, अक्रिय गैसें, और जिनका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है एस टू पी सिक्स, यानी अंतिम कोश के एस और कक्षक में दो और पी कक्षक में इनके छः इलेक्ट्रॉन होते हैं और इनका अष्टक पूर्ण होता है। प्रश्न क्रमांक छः, निम्न में से किसका आकार सबसे छोटा होता है? ए एल थ्री प्लस का आकार सबसे छोटा होता है, क्योंकि इसमें थ्री प्लस होने के कारण प्रोटॉनों की संख्या तो इसमें वही है, एटॉमिक नंबर इसका तेरह है और इलेक्ट्रॉन इसमें तीन कम हो जाते हैं, तो बाकी इलेक्ट्रॉनों का नाभिक से आकर्षण बढ़ जाता है, इसलिए इसका आकार सबसे छोटा है इस आयन का। निम्न में से कौन सा प्रबल अपचायक है? तो ये आयोडीन प्रबल अपचायक है जो आसानी से इलेक्ट्रॉन दे सकता है। हेलोजन में समूह सत्रह में ऊपर से नीचे जाएंगे तो आयोडीन प्रबल अपचायक है, आसानी से इलेक्ट्रॉन दे सकता है। निम्न में से किसका आयनन विभव सर्वोच्च है? सबसे ज़्यादा आयनन विभव किसका है? तो मैग्नीशियम ये जो है दूसरे समूह का तत्व है और इन सब में ऊपर है, आकार इसका छोटा है, तो इसलिए आयनन विभव इसका सर्वोच्च है। प्रश्न क्रमांक नौ, एक तत्व जिसका परमाणु क्रमांक बीस है आवर्त सारणी में के किस समूह में रखा जाएगा? तो ये दूसरे समूह का तत्व है कैल्शियम, सेकंड ए ग्रुप का तत्व कैल्शियम जिसका परमाणु क्रमांक बीस है। प्रश्न क्रमांक दस, तत्वों का आयनन विभव आवर्त सारणी के वर्ग में, तो उत्तर है इसका बी, परमाणु आमाप के साथ घटता है। तत्वों का जो आयनन विभव होता है यानी उसको आयन बनाने के लिए, उसमें से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो ऊर्जा दी जाती है उसे आयनन विभव कहते हैं। तो ये अपन समूह में ऊपर से नीचे जाते हैं, वर्ग में समूह को वर्ग भी कहते हैं, ऊपर से नीचे जाते हैं तो परमाणु आकार बड़ा हो जाता है, जिससे इलेक्ट्रॉन का निकालना आसान होता है, उसे आयन बनाना आसान होता है। तो कम ऊर्जा में इलेक्ट्रॉन निकाला जा सकता है, तो परमाणु आमाप के साथ घटता है। अब ये तीन व चार अंक वाले प्रश्न हैं, जिसमें पहला प्रश्न है, उस वर्ग के एक तत्व का नाम लिखिए जिसकी प्रकृति दो इलेक्ट्रॉन को त्यागने की होती है। दूसरे वर्ग के तत्व हैं ये मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के अकॉर्डिंग, और मेंडलीफ की पीरियोडिक टेबल के अकॉर्डिंग देखें तो सेकंड ए ग्रुप के तत्व हैं जो दो इलेक्ट्रॉन त्याग सकते हैं। एक का ही नाम लिखना है, हमने सभी के नाम लिख दिए हैं। आप सबसे पहले तत्व का नाम लिख देंगे तो बेहतर रहेगा, बेरिलियम बी ई। उस वर्ग से एक तत्व का नाम लिखिए जिसकी प्रकृति दो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करने की होती है। तो ऑक्सीजन सोलहवें समूह का तत्व है, ऑक्सीजन, सल्फर, सिलेनियम, टेल्यूरियम और पोलोनियम। तो ऑक्सीजन उत्तर आप लिख दें ऑक्सीजन फैमिली में, जिसको अपना अष्टक पूरा करने के लिए दो इलेक्ट्रॉनों की आवश्यकता होती है। प्रश्न क्रमांक तीन है, उस वर्ग के एक तत्व का नाम लिखिए जिसकी प्रकृति एक इलेक्ट्रॉन त्यागने की होती है। एक इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रकृति रखते हैं ये फर्स्ट ग्रुप के तत्व, प्रथम समूह के तत्व क्षार धातु हैं, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रेंजियम। तो इसका उत्तर आप हाइड्रोजन लिख दीजिए, चाहें तो इनमें से कोई और भी लिख सकते हैं, पर पहले तत्व का नाम लिख देंगे तो बेहतर होगा। चौथा प्रश्न, उस वर्ग के एक तत्व का नाम लिखिए जिसकी प्रकृति एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की होती है। ये सत्रहवें समूह के तत्व हैं जिनको अपना अष्टक पूरा करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होती है। निष्क्रिय गैसों के मुकाबले में इनके पास एक इलेक्ट्रॉन कम होता है, क्योंकि निष्क्रिय गैसों का अष्टक पूर्ण होता है। तो ये है fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. एक तत्व का नाम लिखना है तो उत्तर आप फ्लोरीन लिख दीजिए, चाहें तो और कोई उत्तर भी लिख सकते हैं इनमें से। प्रश्न क्रमांक दो है, संयोजकता इलेक्ट्रॉन को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? तो बाह्यतम कोश में उपस्थित अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या को संयोजी इलेक्ट्रॉन कहते हैं।
और लास्ट जो वैलेंस शेल होती है उसके इलेक्ट्रॉनों को, उसमें जो इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं उन सभी इलेक्ट्रॉनों को तो अपन संयोजी कोश के इलेक्ट्रॉन कहते हैं, परंतु बाह्यतम कोश में जितनी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं उनको अपन संयोजकता कहते हैं। तो इनको कौन-कौन से कारक प्रभावित करेंगे, तो इसका उत्तर अपन ने ऊपर दिया है। बाह्यतम कोश की नाभिक से दूरी जितनी अधिक होगी उतने ही इलेक्ट्रॉन आसानी से निकलकर किसी भी अन्य तत्व के साथ बॉन्डिंग कर सकेंगे। नाभिकीय आवेश जितना कम होगा ये आसानी से किसी के साथ शेयरिंग करके बॉन्डिंग कर सकते हैं। कोर या आंतरिक इलेक्ट्रॉन, इनका प्रभाव या स्क्रीनिंग इफेक्ट जितना कम होगा उतना इनके लिए किसी से संयोजन करना आसान होगा, बॉन्डिंग करना आसान होगा। और चौथा है परमाणु साइज या त्रिज्या, परमाणु की त्रिज्या जितनी ज़्यादा होगी इलेक्ट्रॉन आसानी से किसी अन्य परमाणु के साथ संयोजन कर सकते हैं, बॉन्डिंग कर सकते हैं। ये चार इसके कारण हैं। बाह्यतम कोश की नाभिक से दूरी, नाभिकीय आवेश, कोर इलेक्ट्रॉन्स, स्क्रीनिंग प्रभाव जिसे शील्डिंग प्रभाव भी कहते हैं या परिरक्षण प्रभाव भी कहते हैं, और परमाणु साइज या परमाणु की त्रिज्या, परमाणु आकार या परमाणु की त्रिज्या। फिर लेते हैं अपन प्रश्न अगला, तीसरा प्रश्न, तत्वों के निम्नलिखित युग्मों के संयोजन से बने यौगिकों का सूत्र लिखना है। लिथियम और ऑक्सीजन से लिथियम ऑक्साइड बनता है, सूत्र इसका L I two O. Hydrogen एवं ऑक्सीजन के संयोग से जल बनता है जिसका सूत्र है एच टू ओ। सोडियम और क्लोरीन के संयोग से सोडियम क्लोराइड बनता है, साधारण नमक या खाने का नमक, जिसका सूत्र है N A C L. Silicon और ऑक्सीजन के संयोग से सिलिकॉन डाइऑक्साइड बनता है जिसका सूत्र है एस आई ओ टू। अगला प्रश्न है, आर्गन का परमाणु क्रमांक है अट्ठारह, एक अक्रिय गैस है। तो निम्न तत्वों को आर्गन का परमाणु क्रमांक प्राप्त करने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होगी या कितने इलेक्ट्रॉन त्यागने पड़ेंगे। तो ये जो सल्फर है इसको दो इलेक्ट्रॉन अगर और मिल जाएं, सोलह इसका परमाणु क्रमांक यानी सोलह इलेक्ट्रॉन इसमें होते हैं, दो और मिल जाए तो अट्ठारह हो जाएंगे, तो इसलिए एस टू माइनस इसका उत्तर होगा। क्लोरीन के पास सत्रह इलेक्ट्रॉन है, एक और मिल जाएगा तो अट्ठारह हो जाएंगे, तो यहाँ इसका सूत्र सी एल माइनस लिखना पड़ेगा, तो इसके पास अट्ठारह इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। पोटेशियम, पोटेशियम के पास उन्नीस इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक अगर ये त्याग देगा तो इस पर धन आवेश आ जाएगा, अट्ठारह इलेक्ट्रॉन रह जाएंगे, इसलिए इसको के प्लस लिखेंगे। कैल्शियम के पास बीस इलेक्ट्रॉन है, तो दो इलेक्ट्रॉन ये त्याग देगा तो इसके पास अट्ठारह इलेक्ट्रॉन रह जाएंगे और इस पर आवेश आ जाएगा टू प्लस, तो उत्तर हो जाएगा इसका सी ए टू प्लस। आधुनिक आवर्त तालिका में तत्वों की व्यवस्था का भौतिक आधार क्या है? तो तत्वों को कैसे जमाया गया है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में? परमाणु क्रमांक के आधार पर जमाया गया है। और परमाणु क्रमांक का मतलब होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, यानी प्रोटॉनों की संख्या। और जो नियम है वो ये है, तत्वों के भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं आधुनिक आवर्त सारणी में। तो आप परमाणु क्रमांक अर्थात नंबर ऑफ प्रोटॉन्स या प्रोटॉनों की संख्या लिख देंगे तो भी उत्तर सही है, और नियम लिखें तो भी बात वही है, तत्वों के भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। पर यहाँ भौतिक व्यवस्था का आधार पूछा है तो आप केवल परमाणु क्रमांक या प्रोटॉनों की संख्या लिख देंगे तो काम चल जाएगा। अगला प्रश्न, वर्ग सत्रह के तीसरे आवर्त में आने वाले तत्व का परमाणु क्रमांक, नाम और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास और संयोजकता लिखनी। तो परमाणु क्रमांक तो होता है इसका सत्रह, नाम है इसका क्लोरीन, सूत्र भी लिख देते हैं इसका, सूत्र होता है सी एल, और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है इसका one S two, two S two, two P six, three S two, three P five. तो यहाँ पर अपन देखें कि वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन ही हो रहे हैं, अष्टक में एक कम है, एक की कमी है, इसलिए इसकी संयोजकता हो जाएगी माइनस वन। आवर्त सारणी के एस एवं पी ब्लॉक के तत्वों का अंतर इस आधार पर कीजिए कि वे धातु और अधातु हैं, मतलब धात्विक गुण और अधात्विक गुण प्रदर्शित करते हैं। इस आधार पर अपन को अंतर करना है, क्योंकि एस ब्लॉक के तत्व धात्विक गुण दर्शाते हैं, नाम ही उनका क्षार धातु है, और पी ब्लॉक में कुछ तत्वों को छोड़ दें तो सब अधातु हैं। तो देख लेते हैं इस प्रश्न का उत्तर भी। एस ब्लॉक के तत्व अधिक धन विद्युतीय तत्व होते हैं, पी ब्लॉक के तत्व कम धन विद्युतीय तत्व होते हैं। अधिक धन विद्युतीय हैं तो दूसरा पॉइंट लिख सकते हैं अपन, कम ऋण विद्युतीय तत्व हैं एस ब्लॉक के, पी ब्लॉक के अधिक ऋण विद्युतीय तत्व हैं। लगभग सभी तत्व क्रियाशील धातुएं हैं, केवल कुछ तत्वों को छोड़कर सभी तत्व अधातु हैं, क्योंकि पी ब्लॉक में अधातुएं, उपधातुएं और कुछ धातुएं भी पाई जाती है। तो लगभग कुछ तत्वों को छोड़ दें तो सभी अधातु हैं। इनकी संयोजकता धनात्मक होती है और इनकी संयोजकता ऋणात्मक होती है, केवल कुछ तत्वों को छोड़ दें तो, खास तौर पर अपन समूह तेरह और चौदह के तत्वों को छोड़ दें तो। धात्विक गुण का मतलब ही ये होता है कि आसानी से इलेक्ट्रॉन त्याग सकें, तो वो धात्विक गुण दर्शाते हैं। और ये प्रबल ऋण विद्युतीय तत्व होते हैं, इलेक्ट्रॉन को निकालना इनसे इतना आसान नहीं होता। तो ये थे इनके एस ब्लॉक और पी ब्लॉक में धातु और अधातु गुणों के आधार पर इनके चार अंतर। सातवें प्रश्न का उत्तर था ये। फिर आठवां प्रश्न है एस पी डी ब्लॉक के तत्वों का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना है। एस का होता है एन एस वन से टू, यानी पहला समूह जो होता है उसका तो एस ब्लॉक में फर्स्ट ए ग्रुप का तो होता है एन एस वन, एस में एक इलेक्ट्रॉन आता है अंतिम कक्षा में सभी तत्वों में, हलीना की रब से फरियाद उसका कोड वर्ड है। और सेकंड ए ग्रुप के जो तत्व हैं उनमें एस कक्षक में सारी अंतिम कक्षाओं के एस कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन आते हैं, इसलिए ये सामान्य विन्यास इसका हो गया एन एस एक से दो तक, यानी पहले ग्रुप में एक एक और दूसरे में दो दो। पी का अपन देखें तो ये इसका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है N S two N P एक से छः, तो तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह तक सभी में बढ़ते जाएंगे। तेरह में एक पी में, चौदह में पी में दो, पंद्रह में तीन, सोलह में चार, सत्रह में पाँच और अट्ठारह के पी में छः इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। जहाँ एन मुख्य क्वांटम संख्या या अंतिम कोश की संख्या कह सकते हैं अपन, या पीरियड की संख्या भी अपन इसमें, आवर्त की संख्या भी इसको कह सकते हैं। पी का क्या हो गया, N S two N P one two six. D का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा N minus one, D one two ten. D में अधिकतम दस इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, तो एक से शुरू होगा और ये दस तक बढ़ाते जाएंगे क्रम क्रम के अनुसार। फिर एफ का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा एन माइनस टू, एफ एक से चौदह, एन माइनस टू एफ एक से चौदह, ये इनके सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो गए। निम्नलिखित परमाणु क्रमांक वाले तत्वों के आईयूपीएसी नाम लिखिए। इसके लिए जीरो को कहेंगे अपन नील, वन को कहेंगे अन और टू को कहेंगे बाई। तो एक सौ एक का हो जाएगा अन नील अन इयम, एक सौ दो का हो जाएगा अन नील बायम, एक सौ दस का हो जाएगा अन अन नील इयम और एक सौ ग्यारह का हो जाएगा अन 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 इयम। ये इनके आईयूपीएसी नाम हो जाएंगे जो यहाँ दिया है कि जी जीरो को नील कहना है, वन को अन कहना है और टू को बाई कहना है, और इस हिसाब से इन संख्याओं के आईयूपीएसी नाम लिखने हैं। परमाणु क्रमांक और आवर्त सारणी में स्थिति को ध्यान में रखते हुए निम्नलिखित तत्वों को उनके बढ़ते हुए धात्विक तत्वों के क्रम में व्यवस्थित करना है। बढ़ते हुए धात्विक गुण, तो धात्विक गुण समूह अट्ठारह से अपन इस तरफ चलेंगे एक की तरफ, तो धात्विक गुण बढ़ते जाएंगे। तो ये जो दिए हैं उनको इस तरह से जमाना है। तो सबसे कम धात्विक गुण फास्फोरस के, उसके बाद सिलिकॉन के, उसके बाद बेरिलियम के, उसके बाद मैग्नीशियम के और सबसे अधिक सोडियम के धात्विक गुण होंगे। तो ये बढ़ता हुआ धात्विक गुणों का क्रम है इनका, बढ़ते हुए धात्विक गुणों के क्रम। प्रश्न ग्यारह, निम्न को परिभाषित कीजिए एवं आवर्त और वर्ग में परिवर्तन को समझाइए।
तो पहले तो परिवर्तन अपन देख लेते हैं। ये आवर्त वाले नीचे लिख दिया मैंने लाइन लगा के कि आवर्त में चलेंगे यानी बाएं से दाएं तो आयनिक त्रिज्या घटेगी, और समूह में चलते हैं अपन तो ऊपर से नीचे चलते हैं। तो आवर्त में तो आयनिक त्रिज्या घटेगी और समूह में बढ़ेगी, क्योंकि जैसे जैसे अपन समूह में ऊपर से नीचे जाते हैं तो परमाणु का आकार या आयन का आकार बढ़ जाता है। परमाणु त्रिज्या घटेगी आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर और समूह में ऊपर से नीचे चलने पर बढ़ेगी। आयनन विभव आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर बढ़ेगा और समूह में ऊपर से नीचे चलने पर घटेगा। इलेक्ट्रॉन बंधुता आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर बढ़ेगी और समूह में ऊपर से नीचे चलने पर घटेगी। विद्युत ऋणात्मकता आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर बढ़ेगी और समूह में ऊपर से नीचे चलने पर घटेगी। परिभाषित भी करना है कि आयनिक त्रिज्या क्या होती है। तो जब किसी परमाणु से इलेक्ट्रॉन को निकाल दिया जाता है या उसमें इलेक्ट्रॉन को दे दिया जाता है तो वह धनायन या ऋणायन में परिवर्तित हो जाता है। तो उसकी बाह्यतम कक्षा में जो भी आवेश है उससे नाभिक की जो दूरी होती है उसे कहते हैं अपन आयनिक त्रिज्या। परमाणु त्रिज्या क्या है? परमाणु त्रिज्या भी नाभिक से बाह्यतम कोश के बीच की दूरी को अपन परमाणु त्रिज्या कहेंगे। आयनन विभव क्या है? किसी भी परमाणु को आयन में परिवर्तित करने के लिए जो ऊर्जा दी जाती है उसे आयनन विभव कहते हैं। इलेक्ट्रॉन बंधुता, तो इलेक्ट्रॉन को बांधने की जो क्षमता होती है उसे कहते हैं अपन इलेक्ट्रॉन बंधुता। और विद्युत ऋणात्मकता, विद्युत ऋणात्मकता क्या होती है कि मान लो कोई तत्व किसी अन्य तत्व के साथ इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग करके, साझा करके बंध बना लेता है, तो उस बंध को के दोनों इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचने की जो क्षमता होती है, यानी शेयरिंग इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचने की क्षमता को कहते हैं अपन विद्युत ऋणात्मकता। तो ये इनकी परिभाषाएं हो गई। तो ये प्रश्न हो गए अपने अध्याय तीन के।
वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने साथियों को शेयर करें और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखते रहें। आगे भी अगर बोर्ड से Model-Answer प्राप्त नहीं होते हैं तो हम आपको चैप्टर वाइज answer पहुंचाते रहेंगे। Thank you, thanks for watching the video.